प्रियंक और मैं आज आपको बताने जाए हो कि YouTube ने इस साल क्या चांज्जन किये हुआ है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि YouTube हर साल कुछ न कुछ चेंज लाता है और हर साल स्मॉल यूट्यूबर देख लाता है जो कि अच्छे सप्राइज नहीं होते हैं वो बैंड सप्राइज होते हैं तो फिर अगर आप एक स्मॉल यूटुबर हैं तो आपको इस निव से धक्का लग सकता है घबड़ाये मत अपने महनत और लगन से आप अपना यूटुब चैनल चलाते रही है तो चलिए पढ़ते हैं यहां पर क्या लिखा हुआ है तो जाता कि यहां पर लिखा है कि यूटुब जो है अपने यूटुब पार्टर प्रोग्राम में को चेंज कर रहा है और उनका गोल यह है कि creator के revenue को वो product करना चाहते है इसके लिए यह सब चीज़ें वो कर रहे है तो friends चलिए आगे पढ़ते हैं इसमें लिखा है कि under new eligibility requirement announcement today तो इसमें जो है इनके यह requirement है कि आपको 4000 hours of watch time within past 12 months और 1000 subscriber यह दोनों requirement आपको meet करनी है और अगर आपके यह requirement नहीं meet हो रही है तो आपके channel का monetization बंद कर दिया चाहेगा और यह आपको 30 दिन दे रहे हैं अगर आप 30 दिन के अंदर ऐसा हो सकता है कि हाँ आपके watch time 4000 hours हो चाहें और आपके subscriber 1000 हो चाहें तो आपके यह monetization को नहीं अटाएंगे और ऐसा करने के लिए आपको 20 February तक का समय दिया गया है और अगर ऐसा हो चाहता है तो आपके लिए अच्छा है तो लेकिन इन्होंने यह नहीं बताया है कि जो monetized channel चल रहे हैं और जोनोंने past few months में revenue earn कर रखे हैं अगर आप यूके में हैं तो 60 पाउंड अगर आप इंडिया में हैं तो अगर आप वह थ्रेस होल्ड मीट नहीं किया है और आपके जो भी revenues आपने earn कर रखे हैं तो उनका क्या होगा वह अगर आपके जब monetization future में हटा दिया जाएंगे तो उस revenue का होगा क्या उनने कुछ भी नहीं बताया है तो यह confusion है तो अब देखिए इनके क्या in future इंके क्या email भेजते है तो friends अब इसका solution क्या है और जो small youtuber जिनके जो बिल्कुल इस eligibility के near है तो उन्हें क्या करना चाहिए तो मेरी तरफ से एक suggestion है कि अगर आप advertisement लेक आप अपना वीडियो प्रोमोट नहीं करते हैं तो आप उसे try कीजिए आप एंडवर्ट पे एकाउंट बनाएए और अपने वीडियो को प्रोमोट कीजिए यसे यह होगा कि आप उस eligibility requirement के अगर नियर है तो आप उसको meet कर जाएंगे तो यह एक suggestion में तरह से है तो friends आज के लिए इतना ही चलते हैं धन्यवाद कर दो कर दो के लिए एक ले एकाउंट आपद पाने तो आपके लिए ईन्यवाद